अब बात आती है नेक्स्ट पॉइंट की कि जो तीन स्टेप्स है, प्रोग्राम लिखना, कंपाइल करना और अल्टीमेटली रन करना, ये हम कंप्यूटर में करेंगे कैसे? तो मैं एक छोटा सा सवाल आपसे पूछता हूं, सभी लोग सोच समझ के मुझे जवाब दीजिएगा। मेरा पहला सवाल आप लोगों से है, क्या हम लोग नोटपैड में सी का प्रोग्राम टाइप कर सकते हैं? जल्दी बताइए, क्या हम लोग नोटपैड में सी का प्रोग्राम लिख सकते हैं, टाइप कर सकते हैं? यस, हम लोग नोटपैड में प्रोग्राम लिख सकते हैं, लेकिन आप मानते हैं हम सिर्फ प्रोग्राम लिख सकते हैं, ना तो नोटपैड में कंपाइल कर सकते हैं, ना नोटपैड के थ्रू रन कर सकते हैं। सही कह रहा हूं? जल्दी बोलिए, सही कह रहा हूं? ना तो नोटपैड में कोई कंपाइलर अवेलेबल है, ना नोटपैड से आप प्रोग्राम को रन कर पाएंगे। तो फिर सवाल उठता है, फिर ये तीन काम हम लोग करेंगे कैसे? ये तीनों कामों को करने के लिए हम क्या यूज करेंगे? तो गौर करिएगा, इन तीनों कामों को करने के लिए प्रोग्रामर एक सॉफ्टवेयर यूज करता है। क्या नाम होता है सॉफ्टवेयर का? उस सॉफ्टवेयर का जनरलाइज नाम होता है IDE. उस सॉफ्टवेयर का जनरलाइज नाम होता है IDE. क्या फुल फॉर्म होता है IDE का? तो everyone listen very carefully. IDE का फुल फॉर्म होता है integrated, I for integrated, D for development and E for environment. The term IDE stands for Integrated Development Environment. पहला डाउट आएगा आपके दिमाग में, क्योंकि आप बिगनर हैं, सर आईडीज होते क्या हैं? पहला डाउट आएगा, आईडीज क्या होते हैं? तो मैं जवाब दे दूं, आईडीईज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं। I hope आपने लास्ट लेक्चर मिस ना करा हो तो आपको याद होगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो होते हैं जो किसी खास पर्पस के लिए बनाए जाते हैं, राइट। तो आईडीज प्रोग्रामर्स के लिए बनते हैं, क्या बोलते हैं? IDE प्रोग्रामर के लिए बनता है, यस। आपके मम्मी पापा आईडी यूज नहीं करेंगे, हाँ, आपके मम्मी पापा आईडी यूज नहीं करेंगे, जबकि आपके मम्मी पापा कंप्यूटर यूज करेंगे, लैपटॉप यूज करेंगे, बट वो आईडी यूज नहीं करेंगे क्योंकि वो प्रोग्रामर नहीं है, वो कंप्यूटर यूजर हैं। बट मैं और आप आईडीज यूज करेंगे, यस, हम लोग आईडीईज यूज करेंगे क्योंकि we are developers, we are programmers. तो आईडी वो सॉफ्टवेयर है जो प्रोग्रामर्स के लिए बनाया जाता है, बाकी दुनिया का IDE से कोई मतलब नहीं है। ठीक, अगला वर्ड आता है आईडी के फुल फॉर्म का मतलब क्या है? क्या मतलब है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट का? तो बहुत आसान है इसका फुल फॉर्म समझना, आप सिर्फ इसके फुल फॉर्म में आने वाले शब्दों को स्प्लिट करके समझिए। सबसे पहले मुझे बताएं सभी लोग, इंटीग्रेटेड का मतलब इंग्लिश में क्या होता है? जल्दी बताएं, इंटीग्रेटेड शब्द का मतलब इंग्लिश में क्या होता है? वेरी गुड, इंटीग्रेटेड शब्द का मतलब होता है टुगेदर।
राइट, कंबाइंड, एक साथ। इंटीग्रेटेड का मतलब होता है टुगेदर। जैसे हम कहते हैं ना कई बार नेशनल इंटीग्रेशन, जल्दी बोलिए, कहते हैं नेशनल इंटीग्रेशन, राष्ट्रीय एकता, वहीं से ये वर्ड आया है इंटीग्रेटेड। तो इंटीग्रेटेड माने एक साथ। फिर आता है अगला वर्ड डेवलपमेंट का मतलब। तो गौर से सुनना, डेवलपमेंट का मतलब होता है प्रोग्रामिंग। डेवलपमेंट वर्ड का यहाँ पर मतलब लीजिए आप प्रोग्रामिंग से। और थर्ड वर्ड आता है एनवायरनमेंट। ये क्या होता है? इसका मतलब होता है सॉफ्टवेयर। इसका मतलब होता है सॉफ्टवेयर। अब इन तीनों को एक साथ समझिए, अब इन तीनों को एक साथ समझो। तो IDE का मतलब क्या निकला? एक ऐसा सॉफ्टवेयर, राइट से शुरू कर रहा हूं, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो प्रोग्रामिंग से रिलेटेड सारे टास्क को क्या कर देता है, सारे टास्क को क्या कर देता है, इंटीग्रेट कर देता है, एक साथ आपको सारी फैसिलिटी देता है। यानी इसी सॉफ्टवेयर के अंदर आप क्या कर पाते हैं, इसी सॉफ्टवेयर के अंदर आप प्रोग्राम लिख पाते हैं, इसी सॉफ्टवेयर के अंदर आप अपने प्रोग्राम को कंपाइल कर पाते हैं, और इसी के अंदर आप अल्टीमेटली उसका कर पाते हैं एग्जीक्यूशन। I repeat, IDE को IDE क्यों बोलते हैं? इसलिए बोलते हैं क्योंकि IDE एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो प्रोग्रामिंग से रिलेटेड सभी स्टेप्स को कंबाइंड कर देता है। आपने बहुत बार सुना होगा वन स्टॉप सॉल्यूशन। बहुत सारे बिजनेस वाले बोलते हैं ना अपनी शॉप को, फैशन का वन स्टॉप सॉल्यूशन, किचन का वन स्टॉप सॉल्यूशन। तो IDE प्रोग्रामिंग का वन स्टॉप सॉल्यूशन होता है। इसके अंदर आपको सारा सपोर्ट मिलता है। आप इसमें प्रोग्राम लिख भी सकते हैं, आप इसमें प्रोग्राम कंपाइल भी कर सकते हैं, और आप इसमें प्रोग्राम को रन भी कर सकते हैं। तो फिर अलग-अलग Languages के अलग-अलग आईडीज होते होंगे। यस, अलग-अलग Languages के अलग-अलग आईडीज होते हैं। जावा का अपना आईडी होता है, पाइथन का अपना आईडी होता है, सी सी प्लस प्लस का अपना आईडी है, पीएचपी का अपना आईडी है। हर लैंग्वेज का अलग-अलग मार्केट में आईडी अवेलेबल है। हम कौन सी लैंग्वेज पढ़ रहे हैं? हम सी पढ़ रहे हैं। तो हम अब लिस्ट करते हैं सी सी प्लस प्लस के कौन-कौन से आईडीज अवेलेबल होते हैं मार्केट में। गौर करिएगा, तो मैं आपको कुछ पॉपुलर आईडीज के नाम बता रहा हूं जो सी लैंग्वेज के अंदर आपको यूज करने को मिलेंगे। Some popular IDEs of C and C plus plus languages. तो मैं सी सी प्लस प्लस दोनों एक साथ क्यों लिख रहा हूं? क्योंकि 90% आईडीज सी और सी प्लस प्लस दोनों को सपोर्ट करते हैं। समझ रहे हैं आप मेरी बात? 90% आईडीज सी और सी प्लस प्लस दोनों को सपोर्ट करते हैं। आप अगर उन्हें लेंगे तो आपको एक ही आईडी में सी का प्रोग्राम और सी प्लस प्लस का प्रोग्राम दोनों लिखने का चांस मिलेगा। Now the question is, ये आईडी इनके क्या नाम है और इनकी कंपनीज के क्या-क्या नाम है। तो मैं आपको दोनों चीजें बता रहा हूं ताकि आपकी जनरल नॉलेज थोड़ी सी बढ़े। एक तरफ मैं IDE का नाम लिखूंगा, प्लीज ध्यान से सुनिएगा, और दूसरी तरफ मैं उसकी कंपनी का नाम लिखूंगा। ये आईडी कौन सी कंपनी ने बनाया।
ठीक, गौर से सुनिए। सी लैंग्वेज का सबसे बेसिक और सिंपल आईडी कहलाता है टीसी। क्या फुल फॉर्म है इसका? इसका फुल फॉर्म है टर्बो सी या turbo C plus plus. Fine, ये सी लैंग्वेज का सबसे बेसिक और सिंपल आईडी है। ठीक है, हालाँकि ये आईडी आज मार्केट में आउटडेटेड है। I repeat, ये IDE आज मार्केट में आउटडेटेड है, लेकिन अगर आप सी में पहली बार प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, सी में आपका पहला स्टेप है, इनफैक्ट प्रोग्रामिंग में आपका पहला स्टेप है, आपने जिंदगी में कभी कोई प्रोग्रामिंग नहीं करी, तो ये भले ही कितना भी पुराना आईडी हो, बिगनर्स के लिए शुरुआत करने के लिए ये बेस्ट आईडी है। बिगनर्स के लिए शुरुआत करने के लिए ये बेस्ट आईडी है। जैसे आप याद करिए, अगर कोई ड्राइविंग सीखता है, अगर कोई ड्राइविंग सीखता है तो सीधे बीएमडब्ल्यू से नहीं सीखेगा ना, मारुति 800 से सीखेगा, राइट? किसी पुरानी गाड़ी से सीखेगा ताकि वो उस ड्राइविंग से रिलेटेड चीजों को इजीली उस कार में देख पाए, बाद में फिर किसी हाई एंड कार को यूज कर सकता है। यस और नो? जल्दी जल्दी बोलिए, ऐसा है? तो ये टर्बो के साथ है। तो हम लोग जो शुरुआत करेंगे अपने कोर्स की, वो करेंगे टर्बो आईडी से। किसने बनाया इस आईडी को? इस आईडी को बनाने वाली कंपनी का नाम है बोरलैंड। इस आईडी का डिजाइन बोरलैंड कंपनी ने लिखा। ओके, क्या हम लोग पूरा कोर्स टर्बो पे करेंगे? नहीं, हम लोग पूरा कोर्स टर्बो पे नहीं करेंगे। हम लोग बेसिक्स ऑफ प्रोग्रामिंग पढ़ने के बाद शिफ्ट हो जाएँगे एक बहुत पॉपुलर और मॉडर्न आईडी पे। क्या नाम है उस मॉडर्न आईडी का? उस मॉडर्न आईडी का नाम है कोड ब्लॉक्स। उस मॉडर्न आईडी का नाम है कोड ब्लॉक्स। ओके, किसने बनाया इस IDE को? इस आईडी को बहुत सारी कंपनीज ने मिलकर बनाया, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज का कंबाइंड प्रोडक्ट है, इसलिए इसे एक कंपनी का नाम ना लेकर मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ वेरियस। वेरियस क्यों? क्योंकि ये कम्युनिटी के द्वारा बनाया गया है, एक सिंगल कंपनी नहीं, बहुत सारी कंपनीज ने कंट्रीब्यूट करा है इस पर्टिकुलर आईडी को डिजाइन करने के लिए। ओके, फिर तीसरा आईडी कौन सा है? तीसरा आईडी जो बहुत पॉपुलर है सी सी प्लस प्लस के लिए, उसका नाम है डेव सी प्लस प्लस। उस आईडी का नाम है dev C plus plus. Okay, इस आईडी के नाम में तो सी प्लस प्लस आ रहा है। I repeat, जो IDE C plus plus support करता है, याद रखिएगा वो सी लैंग्वेज को भी सपोर्ट करता है। याद रखना, जो आईडी सी प्लस प्लस को सपोर्ट करेगा हंड्रेड परसेंट वो सी लैंग्वेज को भी सपोर्ट करेगा। तो इसका मतलब डेव सी नाम का कोई आईडी नहीं है। हाँ, डेव सी नाम का कोई आईडी नहीं है। आईडी का नाम डेव सी प्लस प्लस है और वो दोनों लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है। ओके, इसको बनाने वाली कंपनी का नाम क्या है? इसको बनाने वाली कंपनी का नाम थोड़ा खतरनाक है। कंपनी का नाम है ब्लडशेड।
इस कंपनी ने इस IDE को डिजाइन करा है। ओके, इसके अलावा, इसके अलावा there is another very popular IDE, आजकल खूब खूब चल रहा है मार्केट में, आपने सुना होगा, उसका नाम है विजुअल स्टूडियो कोड। शॉर्ट में बोलते हैं इसको वीएस कोड, शॉर्ट में इसको बोलते हैं वीएस कोड, राइट। किस कंपनी का प्रोडक्ट है? It is a product of Microsoft, right. क्या हम लोग ये IDE यूज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल, लेकिन अभी नहीं। अभी क्यों नहीं? क्योंकि ये आईडीज इतने एडवांस्ड हैं कि एज अ बिगिनर आपको इन आईडीज को कॉन्फ़िगर करने में ही टाइम लग जाएगा। इसलिए थोड़ा सा आप कंफर्टेबल हो जाएँ, सी की बेसिक प्रोग्रामिंग सीख लें, फिर हम इन आईडीज पे शिफ्ट करेंगे। और आप एक पे काम करना सीखिए, आप सब पे काम करना सीख सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा और कौन सा IDE अवेलेबल है मार्केट में? तो इसके अलावा एक और बहुत पॉपुलर IDE है जो उन प्रोग्रामर्स या डेवलपर्स के लिए है जो मैकबुक यूज करते हैं। तो अगर आपके पास एप्पल की मैक मशीन है, एप्पल की मैकबुक है, तो आप एक्सकोड IDE यूज कर सकते हैं। क्या एक्सकोड बाकियों के लिए अवेलेबल नहीं है? नहीं, आप एक्सकोड विंडोज पे या लिनक्स पे यूज नहीं कर पाएँगे। एक्सकोड को यूज आप मैक पे ही कर पाएँगे। और किसने बनाया? उसने बनाया जिसने मैक बनाया। किसने बनाया? एप्पल ने। So this IDE is developed by the company, I think सभी उसका नाम जानते हैं, सबसे ज्यादा रेवेन्यू अर्न करने वाली कंपनी थी ये कभी, आज भी है, एंड that is Apple. आई बात समझ में? ये सारे के सारे IDEs हैं जिनको आप यूज करके अपने कंप्यूटर में सी सी प्लस प्लस की प्रोग्रामिंग कर पाएँगे। तो ये हमारे कंप्यूटर में बिल्ट इन होते हैं कि इंस्टॉल करने पड़ेंगे? ये आपको इंस्टॉल करने पड़ेंगे। बस एक एक्सकोड है जो बिल्ट इन होता है, जो मैक के साथ आता है, बाकी विंडोज वगैरह के साथ नहीं आते हैं, आपको अलग से इन्हें करना पड़ेगा इंस्टॉल। अगला डाउट, कैसे करेंगे इंस्टॉल, कहाँ मिलेगा इनका सॉफ्टवेयर? तो कहाँ मिलेगा का जवाब है हम लोग देंगे, आपके टेलीग्राम ग्रुप में पोस्ट करेंगे। और इंस्टॉल कैसे करेंगे वो मैं आपको सिखाऊँगा। कब सिखाऊँगा? आपको आज से दो या तीन लेक्चर बाद। तो दो तीन लेक्चर में हम क्या करेंगे? दो तीन लेक्चर में हम पहले व्हाइट बोर्ड पे सी के एक एक प्रोग्राम का स्टेप समझेंगे, प्रोग्राम के एक एक लाइन को समझेंगे, उसमें हमें दो से तीन दिन लग जाएँगे। दो से तीन दिन बाद जब पहला प्रोग्राम मैं आपको कंप्लीट समझा दूँगा और आप कहेंगे हाँ सर सब समझ में आ गया, फिर मैं आपको प्रैक्टिकल कराऊँगा और फिर हम प्रैक्टिकली इस पर्टिकुलर काम को IDE पे करके देखेंगे। वंशज मैं आपको दो तीन सिखा दूँगा, बाकियों पे आप आराम से काम कर लोगे। मैं आपको कोड ब्लॉक्स बता दूँगा, वीएस कोड बता दूँगा, डेव सी प्लस प्लस भी बता दूँगा, ठीक है, राइट। और टर्बो से तो हम शुरू कर ही रहे हैं, राइट। समझ आ रहा है?
चले आगे, क्लियर हो गया? चलिए ठीक है, ठीक। तो ये था हमारा IDE को लेकर इंट्रोडक्शन। अब आते हैं हम लोग प्रोग्रामिंग शुरू करने, right. Now we are about to write our very first program. तो मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि हमने हमारे कंप्यूटर में टर्बो IDE इंस्टॉल कर ली है। एवरीवन लिसन वेरी केयरफुली। मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ हमने हमारे कंप्यूटर पे टर्बो IDE इंस्टॉल कर ली है। मैं ये भी मान रहा हूँ हमने IDE ओपन कर ली है और हम इस IDE में हमारा पहला सी का प्रोग्राम लिख रहे हैं। समझ आ रहा है मैं क्या एजम्पशन लेकर चल रहा हूँ? मैं व्हाइट बोर्ड पे आपको कोड लिख के दे रहा हूँ, बट हम ये मानकर चल रहे हैं कि हमने IDE इंस्टॉल कर ली है और हम इस IDE के अंदर हमारा पहला सी लैंग्वेज का प्रोग्राम लिख रहे हैं। ओके, तो अब हमारा अगला टाइटल है the first C language program. ठीक है, ये हम लोग लिख रहे हैं। पहले हम इसको समझेंगे व्हाइट बोर्ड पे और फिर मैं आपको इसका प्रैक्टिकल कराऊँगा। कितने दिन बाद? आज से दो से तीन लेक्चर बाद। डिपेंड करता है आप कितनी जल्दी इस प्रोग्राम को समझते हैं। जितनी जल्दी आपके समझ में आएगा उतनी जल्दी हम कोडिंग पे जाएँगे। बट मेरी रिक्वेस्ट है जल्दबाजी बिल्कुल मत करिएगा। पहली लैंग्वेज है, पहला प्रोग्राम है, पेशेंटली एक एक स्टेप को समझना। राइट, स्टार्ट करें, शुरू करें। चलिए, तो लेट्स इमेजिन ये आपने IDE विंडो ओपन कर ली है। कुछ ऐसी विंडो आपको दिखेगी। क्या कलर होगा इस विंडो का? हर IDE में विंडो का कलर अलग-अलग होता है। टर्बो में आपको ये कलर ब्लू मिलेगा। टर्बो में आपको ये ब्लू कलर की विंडो मिलेगी। ओके, और इस ब्लू कलर की विंडो में आप देखेंगे ऊपर की तरफ बिल्कुल नोटपैड की तरह एक मेन्यू बार होगा और इस मेन्यू बार में क्या लिखा होगा? उस मेन्यू बार में आपको दिखेगा फाइल, उसमें दिखेगा आपको एडिट, जो नॉर्मल मेन्यूज है वो दिखेंगे, और दो बड़े स्पेशल मेन्यूज दिखेंगे। दो बड़े स्पेशल कौन से मेन्यूज दिखेंगे? एक दिखेगा कंपाइल और एक दिखेगा रन के नाम से। एक दिखेगा आपको कंपाइल के नाम से और एक दिखेगा आपको रन के नाम से। आ रही है बात समझ? अब आप बताइए क्या कंपाइल और रन मेन्यू नोटपैड में मिलते हैं? क्या कंपाइल और रन मेन्यू नोटपैड में मिलते हैं? नहीं मिलते हैं। तो इस सॉफ्टवेयर के अंदर इन मेन्यूज का आना ये बताता है कि ये सॉफ्टवेयर अपने आप में एक इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट है। और मैं फिर याद दिला दूँ हम कौन सा IDE यूज कर रहे हैं। मैं बार-बार याद दिला रहा हूँ, हम लोग टीसी यूज कर रहे हैं। ठीक है, आपको लग रहा है सर अगर IDE बदलेगा तो IDE बदलेगा तो थोड़ा सा डायग्राम चेंज हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जब आप कोड ब्लॉक्स पे जाएँगे जब आप कोड ब्लॉक्स पे जाएँगे तो एक कंपाइल हट जाएगा, कंपाइल की जगह बिल्ड आ जाता है। कोड ब्लॉक्स के अंदर हम लोग बिल्ड बोलते हैं कंपाइल करने को, राइट? लेकिन टर्बो के अंदर कंपाइल करने को कंपाइल बोलते हैं। इसलिए अभी के लिए टर्बो पे फोकस करते हैं, फिर हम दूसरे IDE पे शिफ्ट होंगे, ठीक है। अब ये जो अंदर एरिया दिख रहा है, जो इस समय आपको व्हाइट कलर में दिख रहा है, ये टर्बो में आपको ब्लू कलर में दिखेगा। ओके, इस एरिया को क्या बोलते हैं? जो ये ब्लू कलर का एरिया हम लोगों को दिखेगा, ये जो आपको ब्लू कलर का एरिया दिखेगा, ध्यान दीजिएगा, इस एरिया को बोला जाता है कोड विंडो। क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है कोड विंडो। क्यों बोला जाता है इसको कोड विंडो? क्योंकि इस विंडो में आप सोर्स कोड लिखेंगे, इस विंडो में आप अपना सोर्स कोड लिखेंगे। और याद करिए, प्रोग्राम को ही सोर्स कोड बोलते हैं ना, जल्दी बोलिए, प्रोग्राम को ही सोर्स कोड बोलते हैं ना। So this window is called as source code. तो मैं ये मान रहा हूं हमने अपना IDE लॉन्च कर लिया है, हमने अपना IDE ओपन कर लिया है, और इस IDE में हम हमारा पहला प्रोग्राम लिख रहे हैं। So now I am writing the code, right. तो हमारा पहला स्टेटमेंट होगा, इरफानुल्लाह को कुछ समझ नहीं आ रहा, क्या डाउट हो रहा है इरफानुल्लाह, बताएं। आप थे लास्ट क्लास में, जल्दी जल्दी बोलें, अनम्यूट करूं आपको? अनम्यूट कीजिए इरफानुल्लाह फटाफट।
हेलो।
हम्म, बोलिए,
सर एक्चुअली मैं फ- अ, आज ही स्टार्ट किया हूँ, ज्वाइन किया हूँ क्लास सर।
कब से ज्वाइन किया है आपने? शुरू से? आज का लेक्चर?
जी सर, वो अभी नहीं, अभी पाँच मिनट पहले है। एक्चुअली हम ज्वाइन नहीं कर पा रहे थे इस अपने मोबाइल से, दूसरे मोबाइल से किए हैं सर।
तो फिर कैसे समझ में आएगा? क्लास को शुरू हुए चालीस मिनट हो गए हैं बेटा, बीच में ज्वाइन करोगे तो कैसे समझ में आएगा?
चालीस
और आज दूसरा लेक्चर है, तो आप बैकअप लो पहले, है ना? आप टेलीग्राम ग्रुप के थ्रू आए हो, कैसे आए हो?
नहीं सर, सर परमजीत सर से बात हुई थी सर, बोले थे कि टेलीग्राम ग्रुप में ऐड कर दिए, लेकिन मैं अभी ऐड नहीं हुआ हूँ सर।
हाँ हम्म, कोई बात नहीं। तो आज का वीडियो और जो पिछला वीडियो है दोनों टेलीग्राम ग्रुप में पोस्ट हो जाएँगे, आप वो दोनों देखना, फिर अगले लेक्चर में मेरे से डाउट क्लियर करना, तो सब समझ में आएगा, है ना?
जी सर। जी सर।
बीच में से ज्वाइन करेंगे तो दिक्कत होगी।
सर जी सर, ऐड अभी ऐड हुए नहीं है सर, ऐड मतलब जिसके थ्रू करवा।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आपके पास पलंग सर का नंबर है ना?
हाँ, परमजीत सर का।
हाँ, उनका नंबर है।
जी सर।
हाँ, तो आप उनको कॉल करके बोलना सचिन सर ने बोला है मुझे दोनों वीडियोस का बैकअप दे दीजिए, वो दे देंगे आपको दोनों लेक्चर्स का बैकअप।
ठीक है सर, ठीक है।
ठीक है, ओके।
ठीक है सर, ठीक है।
हाँ जी, शुरू करें अपन। बाकी लोगों को तो कोई डाउट नहीं है। Why we are not using any latest IDE? Triptansh, मैंने बताया, मैंने कहा एज अ बिगनर आप शुरू करिए टर्बो से, फिर हम शिफ्ट करेंगे लेटेस्ट IDE पे, क्योंकि लेटेस्ट IDE इतने सारे फीचर्स देगा आपको कि एज अ बिगनर आप उसको देखकर कंफ्यूज हो जाएँगे, है ना। तो पहले हम प्रोग्रामिंग के बेसिक्स पढ़ लें, फिर हम नए IDE पे शिफ्ट करेंगे। Okay, doubt solve?